हेलो फ्रेंट्स मैं हम डोक्र को ठालकर और आज की वेडियो में हम जानेंगी दातों की सडन के वर में कि दातों की सडन क्या होती है सडन कैसे लगती है सडन कैसे बढ़ती है दोस्तों हमारे दातों में तीन परते होती है सबसे बाहर की परद जो सफेद रिंगे दिखा दिती है। उसे email कहते है. यह हमारे दाद की सबसे मजबूत परद होती है। जेकिन इस इस पनर मे कोई भी ऐसास नहीं होता है। क्योंकि इसके आंदर नसे नहीं होती है। दूसरी परद होती है, d Enti। जिसके अंदर nerves की opening होती है इसलिए हमको इस परत के अंदर एसास होता है और सबसे अंदर बारी परत कहनाती है पल्प इस परत के अंदर नसे और रख्त की धम्या होती है अब हम जानते हैं दातों की सडन क्या होती है दोस्तों जबी भी हम कुछ खाते हैं तो खाने के बारी कड़ हमारे दाद को चिपक जाते हैं और इनी कड़ों के ऊपर परबते हैं किटाडू ये खास तरीके बैक्टिरिय होते हैं जो इन अन्न कड़ों को गलाते हैं और एसीड बनाते हैं और यही एसीड आपके दाद की परतों को गलाने रगता है इससे आपके दाद के दाड में गड़ा बन जाता है और इसके अंबर और अन्ना ड़दे रखता है और अन्ना पसने रखता है और यही प्रक्रिया चलती रहती है जब तक यह आपका दाद पूरी तरह से गड़ना जाए दोस्तों, ये बैक्टेरियां हमें अपनी आंकों से दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन दातों की सडन को हम अपनी आंकों से देख सकते हैं दोस्तों, हम जानते हैं सडन की वज़से होने वाले दान के दर्थ के बाले में जब ये सडन आपके दातों ही सबसे नहीं कोई की दर्थ होता है क्योंकि अयसे ड्रद की एनमल में कोई नसी नहीं होता है इसलिए इस टेज़ु को गुड़ी की तद ंप नहीं होते है जो कि गलत है लेकिन जब ये सड़न दाग के सबसे बीचो बीच पहुंच जाती है मतलब कि पल में पहुंच जाती है तब पेशेंट को जोरदार दर्द होता है और ये दर्द लगाता बना रहता है अकसर आपको लेटने पर ये दर्द बहुत तेज हो जाता है इसलिए कई बार ही पेशेंट समया करके बताता है कि सर रात बार मुझे जाग करके काटना पड़ी इतना दर्द हो रहता हूं इस स्टेज में पेशेंट्स अकसर मैडिकल स्टोर से पेंग गिलर या दर्द बिहार के दवायां करी देते हैं और कुछ टाइम के लिए उनका दर्द बंद हो जाता है लेकिन यहां पर भी अगर नजर अताजी की गई तो आगे जा करके पेशेंट्स को सूजन आ जाती है दोस्तों अगले वीडियो में हम जाने के कैसे जाने के आपके लापो में सड़न लगए है और अलगले सेजेज में इनका इलाज क्या है अगली वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और हमें सब्सक्राइब करिए आप अपने सवाल कमेंट सेक्शन में पोच सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना खयाल रखिये